Hello friends, welcome back to our YouTube channel. आज हम बात करेंगे number of players in different sports, यानी कि जितने डिफरेंट टाइप्स के sports खेले जाते हैं उसमें कितने players हर टीम से खेलते हैं उस sports में, तो आज हम उसकी बात करेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि how many players play from a team in cricket match. जैसा कि हम जानते हैं कि cricket मैच में दो टीम आपस में खेलती हैं, तो आपको बताना है कि एक टीम में एक बार कितने players एक टीम से खेलते हैं। तो आपके ऑप्शन है 11, 12, 13 और 14। तो सही आंसर है 11 players, यानी कि cricket हो गया, football हो गया और hockey जो ऐसे गेम्स हैं इनमें 11 players एक साथ एक बार में मैच में खेलते हैं। ओके, और football और hockey में तो सब्स्टिट्यूट भी हो सकते हैं, लेकिन cricket में सब्स्टिट्यूट नहीं होते हैं। cricket में 1 विकेट कीपर होता है और 10 फील्डर्स होते हैं जब एक साथ खेलते हैं, और वैसे ही football में और hockey में 1 गोल कीपर होता है, 10 players होते हैं जो खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है कि एक basketball मैच में एक टीम से कितने players खेलते हैं। तो आपके ऑप्शन है 6, 5, 4, 3 और इसका करेक्ट आंसर है तो basketball गेम में एक टीम से 5 players एक टाइम पर खेलते हैं, और वैसे भी वैसे ही जैसे सब्स्टिट्यूट होते हैं football में, तो इसमें भी सब्स्टिट्यूट हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है how many players play from a team in volleyball match. अब वॉलीबॉल मैच में एक टीम से कितने players खेलते हैं। आपके ऑप्शन है 4, 5, 6, 7। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी 6। एक टीम से 6 players एक टाइम पर वॉलीबॉल मैच खेलते हैं और सारे जो players होते हैं वो रोटेशन बेसिस पे वहां पर गेम खेलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि एक baseball मैच में एक टीम से कितने players एक बार में खेलते हैं। आपके ऑप्शन है 9, 12, 13 और 5। तो सही आंसर है इसका ऑप्शन ए 9 players. एक बार में baseball मैच में 9 players खेलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके सामने how many players play from a team in a rugby football match. आप देख सकते हैं इस तरीके से rugby football मैच खेला जाता है। तो आपको बताना है कि एक बार में कितने players एक टीम से खेलते हैं, 13, 12, 14 और 15। सही आंसर है 15 players एक बार में rugby बॉल में एक टीम से खेलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि water polo मैच में एक टीम से कितने players खेलते हैं। और आप जैसा कि देख सकते हैं कि water polo मैच एक वाटर गेम होता है। तो आपके ऑप्शन है 6, 5, 7, 8। तो करेक्ट आंसर है 7 players. यानी कि जब water polo मैच खेला जाता है, एक वाटर गेम है, ये ओलंपिक्स में भी खेला जाता है, बहुत सारे गेम्स में ये जो खेला जाता है, इंटरनेशनल चैंपियनशिप्स में भी खेला जाता है। तो इसमें एक टीम से 7 players एक बार में खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है आपके पास कि हैंडबॉल मैच में एक टीम से कितने players एक बार में खेलते हैं। जैसा कि football मैच में हमें पाँव से मारकर गोल करना पड़ता है और हेड भी कर सकते हैं, वैसे ही हैंडबॉल मैच में आपको हाथ से गोल में थ्रो करना पड़ता है। और देख सकते हैं यहाँ पर एक प्लेयर थ्रो कर रहा है गोल में और जो बाकी 3 players हैं वो डिफेंड कर रहे हैं बॉल को। तो आपको बताना है कि कितने players एक टीम से खेलते हैं, 8, 7, 6 और 5। तो करेक्ट आंसर है 7। एक हैंडबॉल मैच में 7 players एक टीम से एक बार में खेलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 आपके सामने how many players play from a team in a polo match. यानी कि एक polo मैच में जो आप देख सकते हैं ऐसे घोड़े के ऊपर बैठकर इस स्टिक से इस बॉल को थ्रो किया जाता है, इस गेम को हम polo कहते हैं जो कि india में इंट्रोड्यूस हुआ था। तो आपको बताना है कि एक बार में polo मैच में एक टीम से कितने players खेलते हैं। तो आपके ऑप्शन है 4, 5, 6 एंड 8। तो सही आंसर होगा।
ऑप्शन ए फोर, यानी कि एक बार में polo मैच में फोर प्लेयर से एक टीम से खेलते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि डिफरेंट sports में कितने प्लेयर एक टीम से एक बार में फील्ड में खेलते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जाना होगा, कुछ ना कुछ नया सीखा होगा। अगर आपने कुछ नया जाना और सीखा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और हमारे साथ ऐसे ही बने रहने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करते हैं तो जब भी हम कोई नई वीडियो डालेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको आ जाएगा। ओके, और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर आप कोई टॉपिक पर हमें चाहते हैं कि हम वो वीडियो बनाएं तो आप उस टॉपिक भी कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ शेयर भी करें अपनी हमारी वीडियोस को अपने दोस्तों और अपनी फैमिलीज के हाथ, ताकि उन्हें भी कुछ नया जानने को मिले। ओके, तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, जय हिंद, जय भारत।